हेलो एवरिवान मेरा नाम सलूनी चुग है और आज हम अपने फ्रिक्शन के टॉपिक से एक कोर्शन डिसकस करेंगे यह कोर्शन 2019 के नीट में आया हुआ है तो यह काफी अच्छा कोशन आपको कॉंसेट बहुत अच्छे से क्लियर होगा है ठीक है देखें डिसकस करते हैं हमारे कोशन में क्या रखा अब बॉडी ऑफ मास एम इस कैप्ट ऑन रफ होरीजॉंटल सर्फेस मतलब हमें बॉडी दे रखी है जो एक रफ होरीजॉंटल सर् रफ लेखा हमें की वहां सर्फ चरान होगी है उस कोशिएंट डिक्सटन में दराख अब करता करेंगे की की कैसे हैं सबसक्तलों प oppose कि यह तो आपट कोर्स जो हमारी क्म्म क्रिक्षन है वह क्या है Kynetik Friction को लगती है जब बडी चलना शुरू हो जाती है तो बडी यहां रेस्ट पर तो स्लाइडिंग क्या होती है tidak नेचर होती है कि और हमारा जो ऑनेटिक friction वो क्या होती है वो self-adjusting नहीं होती और उसके fix value होती है static friction अपने आपको self-adjust कर लेती है और जो kinetic friction है उसको हम already class में discuss कर जोगे उसको हम sliding friction भी बोल देते हैं ठीक है तो यहां पर क्योंकि body नहीं move करी तो इसलिए body जो है static friction लग रही होगी body पर ठीक है तो आगे रखा the resultant of the normal reaction and the friction force on the object is to resultant normal force or friction force का वो उस body पर क्या होने वाला यह हमें निकालना है और यह हमारे options है ठीक है तो ऐसे options है less than equal to yes a sign है तो देखके डरना नहीं है easy question है है देखिए हम solve करते हैं okay तो क्या दे रखा हमें एक body दे रखी है मास की body है okay इस पर हमने क्या करा हमें दे रखाए कि यह rest पर है यह body rest पर है यह चल नहीं रही है ठीक है चल नहीं रही तो इस पर friction force होगी ठीक है और यह चल लेरी हमने कुछ external force दे रखी होगी of course तभी तो देखो हम आप यहां से देख सकते हैं क्या दे रखा है a body is kept on a rough horizontal surface a horizontal force is applied on the body na मतलब एक horizontal force apply कर रखे आपने external force आपने अपने अप्लाई कर रखे है बट still body move नहीं कर रही अच्छा अब पहले यह समझते हैं कि body move क्यों नहीं कर रही होगी यह मैं आपको बता दिया है हमारी जो friction force होती है वो self adjusting होती है static friction self adjusting होती है तो static friction का काम क्या होता है अगर तुमने external force लगा रखी है तो acceleration तो होनी चाहिए तो वहां पर जो friction है static friction है वो अपने आपको self adjust करते हैं मतलब वो external force को अपने आपको equal कर लेती है और जिसकी वसे body का कोई movement नहीं होता है तो basically क्या हो रहा है यहां पर क्या हो रहा है यहां पर देखो क्या हो रहा है यह जो हमारी यहां पर external friction है ना यहां पर देखो external यह हमारी friction force होती है और यह external friction होती है इसका graph क्या बन वाया था मैंने याद हो तो आपको आप ऐसे होता है कैसे अग्राफ ऐसे ग्राफ था और फिर ऐसे था थोड़ा है ना तो मतलब कि शुरू में जब तक body नहीं move करी तब static friction लगते ताब friction आपने आपको force के external force से balance करके रखती है एक time आता है जो maximum limiting friction होती है एफ लिमिटिंग स्टाटिक का लिमिटिंग केस होता है वो उस time पर क्या होता है और यह बहुत छोटा सा ही इसमें दिख रहा है पर यह बहुत छोटा सा डिप आता है एकदम और यह होती है हमारी कानेटिक फ्रिक्शन होती है ठीक है ना तो कानेटिक फ्रिक्शन जो है तब तक बॉड़ी इस म्यू एस इंटो एन के बराबर एक्टरनल फोर्स नहीं पहुचती तब बोड़ी स्टाट नहीं होगी तब तक बॉड़ी रहीं क्यों फ्रिक्शन जो है वह हमेशा अपने आपको फोर्स के इक्वल कर देगी ठीक है तो इस केस में यही हो रहा है इस केस में क्या हो रहा है कि हमारे एक्स्टरनल फोर्स है फ्रिक्शन है अफ्कोर्स एक्स्टरनल फोर्स जो है उसको हमारी फ्रिक्शन ने बैलेंस कर रखा है ठीक है तो अब हमें हमें निकालना है कि हमारा नॉर्मल reaction क्या होगा ठीक है तो हमारा normal reaction क्या होगा तो हमें basically बोल रखा है sorry हमें निकालना है कि हमारा दे नॉर्मल और friction दोनों forces का ठीक है resultant क्या होगा basically तो आप देखे friction जो हमारी friction force है वो तो self-adjusting यानिक इसने external force को equal कर रखा है ठीक है तो यह तो ऐसे है ठीक है बट इस friction force यानिकि इस external force is less than of course mu into n है ना क्योंकि हमारी जो friction force है वो अपनी maximum value से कम है इस वक्त है ना friction force is less than mu into यहाँ पर आप देखिये आप देखिये यहाँ पर हमारा जो question है इसमें इसमें यह है normal force और यह है mg force ठीक है तो यह normal force है यह friction force है ठीक है और normal force normal force किसके equal है mg की equal है तो जो हमारी यहाँ पर friction रहेगी वो कह रहेगी वो less than रहेगी it's always less than is always less than mu mu m mu mg ठीक है friction और यह मतलब यह friction है जो कि external force के equal है इस वक्त या तो वह equal है यह उसे less than होगा ठीक है तो इसलिए हम नहीं यह लिख दिया है टिक है एम ख्रशा है टिक है यह एम क्या हो जाएगा एम जी है ना अच्छा आप क्या करेंगे आप ऐसे कर सकते हैं कि हमें magnitude से मतलब है तो हम इसका magnitude निकाल देते और N और F जो है N इस direction में F इस direction में तो यह 90 डिग्री पे हैं तो इसको हम लिख देंगे ऐसे ठीक है इसका resultant ऐसे आजाएगा ठीक है तो आर जो हो जाएगा वह हो जाएगा अब देखो इस friction के value नहीं पता में इस एक्स्टरनल फोर्स की को यहीं पता है बस हमें ठीक है तो इस friction को बढ़ हमें पता है कि यह जो friction है न यहां पर यह less than है म्यू एस एमजी यह less than है म्यू एस एमजी के तो अगर यह less है तो यह भी less होगा तो इन शॉट यहां पर जो equal to sign है वो ऐसे हो जाएगा ठीक है तो जो रिजल्टेंट है यहां पर अगर मैं इस friction की maximum value डाल दो तो यह यह इसके है यहां पर friction की maximum value डाल दो मतलब यह less than or equal to and mg square plus friction की जो maximum value है f max ठीक है यहां पर मैंने less than equal लगा है यहां पर friction के अब मैंने maximum value डाल दे क्योंकि friction हमारी less than this है यहां पर less than वाली चीज़ यहां पर डालेंगे तो यह resultant less than equal हो जाएगा ठीक है तो यहां पर आप mg common निकाल लीजे अंदर बन जाएगा 1 plus mu square अच्छा इसको आप mu s नहीं मियू है हमारे question में ठीक है तो answer जो आ गया हमारा वो आ गया magnitude जो resultant का magnitude है जो कि options में f जा रखा है confused होने की कोई जरत नहीं है is less than equal to mg under root 1 plus mu square ठीक है तो यहां पर आपको यह question करने के लिए आपको static friction का idea होना बहुत जलूरी है ठीक है कि static friction कैसे self adjusting होती है और वो जो friction है जब तक body नहीं in to n ठीक है तो यह हमारा आर आगया तो हमारा answer आगया यहां से जो हमारा answer आगया वो क्या जागा यह f ते रखा है external force वाला f नहीं है ठीक है तो confused होने की ज़रत नहीं है यह क्या f है यह basically resultant की बात है क्योंकि हमें नॉर्मल और फोर्स का resultant पूछा तो जो resultant जो अपना आ रहाया है वह आगया लेस देन mg अंडरूट 1 प्लस new square तो answer आगया हमारा ठीक है डी हमारा correct answer ठीक है तो यह बहुत अच्छा कोशन है आप इसको समझें और अगर आपको इस हमारे आज की क्लास में कोई भी डाउट होता है तो आप नीचे दिए गए WhatsApp नंबर में पूछ सकते हैं या यूट्यूब में कोमेंसे में पूछ सकते हैं था तो थार णापनार नेएट वूटो